हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं quantity of paint for room. जी हाँ दोस्तों, एक रूम को पेंट करने में कितनी Quantity Of Paint लगने वाली है, साथ ही साथ आज हम उसका प्राइस भी बताएंगे और किस तरीके से आप कंस्ट्रक्शन कॉस्ट को कम कर सकते हैं इसके बारे में भी हम बताएंगे। ठीक है, तो आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए चीज़ें। चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे पास एक रूम है, मान लीजिए एक ये रूम है। देखिए स्टूडेंट, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपको पूरी चीज़ें समझ में आना चाहिए। एक ही रूम है, रूम में आपकी कितनी वॉल होती है? एक वॉल, दो वॉल, तीन, तीन वॉल और एक ये चार वॉल। ठीक है, आपके पास कितनी वॉल है? चार वॉल है। ठीक है, अब आप एक वैल्यू ऐसी चूज करते हैं वॉल में से कि जहां पर आपको गेट देना है और विंडो देना है। मान लीजिए कि हमने फोर्थ विंड फोर्थ वाली वॉल में एक गेट दिया हुआ है और इसी के ऊपर या इसी के साइड में हमने एक विंडो प्रोवाइड किया। ठीक है, तो हम इस चीज़ को बाद में देखेंगे, पहले हम बाकी का एरिया निकाल लेते हैं। देखिए स्टूडेंट, हमारे पास जो रूम का साइज है वो है आपका रूम साइज इक्वल टू पंद्रह बाय दस फीट, मतलब डेढ़ सौ स्क्वायर फीट का हमारे पास रूम है। तो वॉल की साइज भी इतनी होगी, वॉल की लेंथ कितनी है आपकी पंद्रह फीट, हाइट कितनी है दस फीट। ठीक है, इतना समझ में आया आपको। अब हम निकाल सकते हैं area of wall. Area of wall equal to कितना होगा, लेंथ इंटू हाइट, तो पंद्रह into ten equal to one fifty square feet. ठीक है, ये कौन सी वॉल का निकला है? सिर्फ एक वॉल का। ऐसे हमारे पास कितनी वॉल है? One two three complete wall जिसमें गेट और विंडो नहीं है। तो टोटल कितनी हो जाएगी आपके पास? तीन। तो वन फिफ्टी इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा आपके पास फोर फिफ्टी स्क्वायर फीट। ठीक है, अब हम एरिया निकालते हैं किसका, जिसमें हमारी विंडो है और गेट है। अब हम आपको बताते हैं कि जो गेट है आपका, ये मान लीजिए आपका एक गेट है, इस गेट की जो हाइट है वो आठ फीट है। ठीक है, और इसकी जो विड्थ है वो है आपकी चार फीट। तो टोटल एरिया ऑफ गेट कितना हो गया, गेट का एरिया, gate area eight into four, thirty two square feet. ठीक है, अब इसी तरीके से इसमें विंडो भी है, तो विंडो किस तरीके से हम निकाल सकते हैं इसको देखिए। यहाँ पर ये मान लीजिए आपकी एक विंडो है, ठीक है, विंडो मतलब आपकी हो गई आपकी, हम बोल देते हैं चार फीट बाय चार फीट, काफ़ी है। तो विंडो का एरिया कितना हो जाएगा आपका, window area equal to four by four, मतलब सोलह स्क्वायर फीट। ठीक है स्टूडेंट, अब हम इस वॉल का जिसमें हमने गेट प्रोवाइड किया है उसका एरिया निकाल लेते हैं। तो area of wall, total area कितना है हमारे पास इस वॉल का, डेढ़ सौ माइनस थर्टी टू माइनस सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा आपका वन जीरो टू स्क्वायर फीट। ठीक है, मतलब जिस दीवार में आपका गेट है और विंडो है उसका एरिया कितना है आपका, area of wall with gate and window. ठीक है, उसका एरिया कितना है एक सौ दो स्क्वायर फीट। इतना समझ में आया? तो अब हम टोटल एरिया ऑफ रूम निकाल सकते हैं, कितना है टोटल एरिया। तो देखिए टोटल एरिया आप निकाल सकते हैं, इसको हम थोड़ा सा रफ कर देते हैं यहाँ पर। टोटल एरिया निकालना बहुत ईजी है स्टूडेंट, आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं अभी देखते हैं हम यहाँ पर। देखिए स्टूडेंट, आपको यहाँ पर टोटल एरिया निकालना है। तो टोटल एरिया देखिए तीन वॉल का कितना आया था फोर फिफ्टी, और जो लास्ट वाली वॉल थी जिसमें हमने गेट प्रोवाइड किया हुआ उसका आया था आपका एक सौ दो। तो आप इसको प्लस कर दीजिए, कितना हो जाएगा ये फाइव फाइव टू। ये हो गया आपकी वॉल का टोटल एरिया ऑफ वॉल। ठीक है, अब स्टूडेंट आपकी इसमें छत भी आती है, ठीक है, छत भी आएगी सीलिंग, तो सीलिंग एरिया, सीलिंग एरिया कितना है आपका डेढ़ सौ स्क्वायर फीट। ठीक है, तो टोटल एरिया ऑफ रूम कितना निकल सकता है, total area of room five fifty two plus one fifty, तो ये कितना हो जाएगा आपका सेवन जीरो टू स्क्वायर फीट। इतना समझ में आया स्टूडेंट? समझ में आया? प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, यदि कोई कमेंट है तो वो भी आप हमें दे सकते हैं। तो एरिया ऑफ रूम इतना हो गया पूरा, मतलब आपका सात सौ दो स्क्वायर फीट में आपका पेंट होने वाला है। टोटल यदि हम देखें तो कितना था हमारे पास, चार वॉल के लिए छः सौ और इसमें से एक और आपका सीलिंग जुड़ गया दस बाय पंद्रह, तो ये हो जाता है आपका साढ़े सात सौ। लेकिन हमें पेंट कितने पे करना है सात सौ दो, क्योंकि बाकी का फोर्टी एट कहाँ चला गया आपका गेट और विंडो में। ठीक है स्टूडेंट, अब हम आसानी से ये निकाल सकते हैं कि हमारा Quantity Of Paint कितनी लगने वाली है। तो देखिए स्टूडेंट, Quantity of paint equal to 702 divided by, अब हम आपको यहाँ पे एक चीज़ बताते हैं कि आप जो आपका पेंट होता है, पेंट की जो वैल्यू होती है वो हमेशा काय में निकाली जाती है स्टूडेंट, गैलन में निकाली जाती है। तो हम आपको यहाँ पर बताते हैं कि 1 गैलन इक्वल टू कितना होता है, 350 स्क्वायर फीट, ठीक है। और एक और होता है आपका 1 Gallon equal to 200 square feet, ठीक है। अब ये दोनों क्या है यहाँ पर हम देखते हैं। देखिए यदि आप 350 स्क्वायर फीट लेते हैं मतलब आप Wet wall में यूज़ करने वाले हैं। कौन सी वॉल में? Wet wall में, मतलब जो आपकी नई वॉल होती है वो आपकी Wet wall कहलाती है। और ये वाली वैल्यू आप काय में यूज़ करने वाले हैं, Dry wall में, मतलब जो पुरानी वॉल हो चुकी है जिस पर आप पेंट कर चुके हैं, ठीक है, जिसमें पेंट कर चुके होते हैं उसमें पेंट कम लगता है और Wet wall में पेंट थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो एक ये थंब रूल है, ये एक आपका थंब रूल है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब 702 हम नई वॉल में पेंट करेंगे, नया रूम है हमारा, तो 350 से हम डिवाइड कर देंगे। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास वैल्यू आएगी 2.006 लीटर, ठीक है। अब हम आसानी से स्टूडेंट यहाँ पर क्या निकाल सकते हैं, हमारा प्राइस निकाल सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, प्राइस 2.006 इंटू, यदि हम बात करेंगे पेंट की प्राइस की तो लॉकडाउन में 1000 से 1200 या 1500 तक आपकी वेरी कर सकती है स्टेट बाय स्टेट, और डिपेंड करता है कि आप किस क्वांटिटी या फिर किस कंपनी का पेंट ला रहे हैं, एशियन पेंट ला रहे हैं, बर्गर ला रहे हैं, डिफरेंट टाइप के। तो हम ऑन एन एवरेज एक वैल्यू ले लेते हैं 1200। तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा 2407, ठीक है। इट मीन्स यदि आप एक रूम को पेंट करेंगे विथ सीलिंग और गेट और विंडो को माइनस करके तो आपके पास 2407 रुपये का खर्चा आएगा, ठीक है, पेंट करने में। लेबर चार्ज अलग रहेगी इसमें, ठीक है ना, वो डिपेंड करता है कि लेबर कितनी चार्ज कर रही है, ठीक है, पर डे के हिसाब से। यदि एक लेबर आपकी पूरी एक रूम को पूरे दिन में आराम से कंप्लीट कर देती है तो वो आपसे कम से कम 350 से 500 रुपये पर डे लेगा, क्योंकि वो एक दिन की पूरी मजदूरी लेता है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो समझ में आया है, जिसमें हमने आज बताया कि हम किस तरीके से क्वांटिटी ऑफ रूम में पेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना। रूम का साइज 10 बाय 10 फीट था, इसके अकॉर्डिंग हम आसानी से चीज़ें निकाल सकते हैं। आपका रूम जितना भी है, जितना भी बड़ा, उस हिसाब से आप वैल्यू निकाल सकते हैं। आपने गेट विंडो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग दी है तो वहाँ पर उसका साइज आप वेरी कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो आपके सामने आती रहे। Thank you for the watching.